ये लगातार मिलना चर्चा करना जरूरी भी है क्योंकि जैसे जैसे कोरोना महामारी को समय बीत रहा है नई नई परिस्थितियां भी पैदा हो रही है अस्पतालों पर दबाओ हमारे स्वास्त कर्मियों पर दबाओ रोज मरा के काम में निरंतरता का ना आना पाना ये हर दिन एक नवी चुनवती लेकर आते हैं मुझे संतोस हैं कि हर राज्य अपने अपने स्थर पर महामारी के खिलाप लड़ाई लड़ रहा है और चाहे केंद्र सरकार हो चाहे राज्य सरकार हो हम अनुभव कर रहे हैं कि हम लगातार एक टीम बन करके काम कर पा रहे हैं और यही टीम स्पिरिट जो हैं वो एक परणाम लाने में हम सफल हुए हैं इतने बड़े संकट को जिस प्रकार से हमने मुकावला किया है उसमें सबका साथ मिल करके काम करना यह बहुत बड़ी बात है सभी माने मुख्यमंत्री जी आज 80 प्रतीशत एक्टिव केसिस हम जो आज मिले हैं इन 10 राज्यों में है और इसलिए कोरोना के खिलाप लड़ाई में इन सभी राज्यों की भूमी का बहुत बड़ी हो जाती है आज देश में एक्टिव केसिस छे लंग से जादा हो चुके हैं जिन में से जादा तर माम ले हमारे इन 10 राज्यों में है इसलिए ये आवशक्ता लगी कि इन 10 राज्यों के एक साथ बैठ करके हम समिक्षा करें चर्चा करें और उनकी जो बेस्ट प्रक्टिसिस हैं उन्होंने किस किस प्रकार के नए इनिशिटिव लिये हैं जो सब के ध्यान में आएं क्योंकि हर कोई अपने अपने तरीके से प्रयास करी रहा है और आज की सर्चा से हमें एक दुसरे के अनुभों से काफी कुछ सिखने को समझने को मिला है कहीं न कहीं ये एक भाव आज निकल कर आया है कि अगर हम मिलकर अपने इन 10 राज्यों में कोरोना को हरा देते हैं तो देश भी जीत जाएगा साथियों टेस्टिंग के संख्या बढ़कर हर दीन साथ लाग तक पहुँच चुकी है और लगातार बढ़ भी रही है इससे संकरमन को पहचानने और रोकने में जो मदद मिल रही है आज हम उसके परणाम देख रहे हैं हमारे हां एवरेज फटलिटी रेट पहले भी दुनिया के मुकाबले काफी कम था संतोष की बात है कि ये लगातार और कम हो रहा है एक्टिव केसिस का प्रतिशत कम हुआ है रीकवरी रेट लगातार बढ़ता जा रहा है सुधरता जा रहा है तो इसका आर्थ ये है कि हमारे प्रयास कारगर सिद्ध हो रहे है सबसे अहम बात ये है कि इससे लोगों के बीज भी एक भरोसा बढ़ा है आत्मेविश्वाद बढ़ा है और डर का माहौल भी कुछ कम हुआ है और जैसे जैसे हम टेस्टिंग को बढ़ाते जाएंगे हमारी ये सफलता आगे और भी बढ़ीर होगी और एक संतोस का भावम को अनुभव होगा हमने मृत्युदर को एक प्रतिसत से भी नीचे लाने का जो लक्ष रखा है इसे भी अगर हम थोड़ा और प्रयास करें बड़े फोकस में हमें प्रयास करें तो वो लक्ष भी हम हासिल कर सकते हैं अब आगे हमें क्या करना है कैसे बढ़ना है इसे लेकर भी काफिस परस्ता हमारे बीच में भी उभर करके आई और एक प्रकार से ग्रासूर्ट लेवल तक सब लोगों की दिमाग में पहुँच गया है अभी क्या करना है कैसे करना है कप करना है बात हिंदुस्तान के नागरी नागरी तक हम पहुँचा पाए हैं अब देखे जिन राज्यों में टेस्टिंग रट कम है और जहां पॉजिटिव रेट हमने आई है खास तोर पर बिहार गुजरात यूपी पश्यमंगाल और तेलंगणा यहां टेस्टिंग बढ़ाने पर खास बल देने की बात हम लोगों की बातचीत में से उभर करके आ रही है सात्यों अब तक का हमारा अनुभव है कि कोरोना के खिलाफ कंटेन्मेंट कारेंट ट्रेसिंग और सर्वेलंस यह सबसे प्रभावी हत्यार है अब जनता भी इस बात को समझ रही हैं लोग पूरी तरह सयोग भी कर रहे हैं यह जागरुकता की हमारी कोशिशों से एक अच्छे प्रणाम की तरफ हम आगे बढ़े हैं हम कॉरंटाइन की ववस्ता इसी वज़े से आज इतने अच्छे तरीके से लागू कर पा रहे हैं एक्सपर्स अब यह कह रहे हैं कि अगर हम सुरुवात के 72 गंटे में ही केसिस की पहचान कर ले तो यह संक्रमन काफ़ी हद तक दिमा हो जाता है और इसलिए मेरा सबसे आगरा है कि जैसे हाथ दोने की बात ह दोगज की दूरी की बात हो मास की बात हो कहीं पर न थुनकने का आगरह हो इन सब के साथ अब सरकारों में और सरकारी ववस्ताओं में भी और कोरोना वारियर के बीज बीज और जनता में भी एक नया मंत्र हमें बरा बर्ग पहुंचाना पड़ेगा और वो है बहतर घंटे में जिसको भी हुआ है उसके आस्पास के सब को उसका टेस्टिंग हो जाना चाहिए उनका टेस्टिंग होना चाहिए उनके दिए जो आवशक है वो व्यवस्ता होनी चाहिए अगर यह बहतर घंटे वाली फॉर्मिला पर हम बल देते हैं तो आप मानिए कि बाकी जो जो चीजे हैं उसके साथ आप इसको जोड़ देना है कि बहतर घंटे के बीतर बीतर इन सारे कामों को कर लेना है और टेस्टिंग नेटवर्क के अलावा आरोग्य सेतु एब भी हमारे पास है आरोग्य सेतु की मदद से अगर हमारी एक टीम रेगुलर्ली उसका एनालिसिस करे तो बहुत आसानी से किस एडिया से शिकायत आ रही हम पहुंच सकते हैं हमने देखा कि हर्याना के कुछ जिले उत्तर प्रदेश के कुछ जिले और दिल्ली एक ऐसा कालखन आया कि बड़ी चिंता का विशे बन गया सरकार ने भी दिल्ली में ऐसी गोशना की कि लग रहा था कि बड़ा संकट पैदा होगा तो फिर मैंने एक रिवीव मीटिंग की और हमारे होम मिनिस्टर सिमाद अमिश्याजी को नित्रत्म में एक टीम बनाई और नए सिरे से सारा एप्र बता हूं कि कितना ही बड़ा कठिन चितर दिखता हो लेकिन सिस्टेमेटिक तरीके से अगर आगे बढ़ते हैं तो चीजों को हम हपते दस दिन में अपने तरब मोड सकते हैं और हैं अनुभव करके देखा है और इसी रणदिती के भी जो मुख मिंदु यही थे कंटेन्मेंट जोन्स को पूरी तरह से अलग कर देना जहां जरूरत पर्ड़े वहाँ मॉयक्रो कंटेन्मेंट का भी आगर्या करना है हांद्रेट पर्सें स्क्रीनिंग करना है, रिक्षा, और घरों में काम करने वाले लोगों को भी और अन्य हाइरिस लोगों की स्क्रीनिंग पूरी कर लेनी चाहिए, आज इन प्रयासों का परनाम हमारे सामने हैं, हॉस्पिटल्स में बहतर मैनेजमेंट, आईस्यू बेट्स के संख्या बढ़ाने जैसे प्रयासों ने भी बहुत मदद की हैं, साथियो सबसे ज़्यादा प्रभावी आप सबका अनुभव है, आपके राज्यों में जमीनी हकीतकत की निरंतर निग्रानी करके जो नतीजे पाए गए, सफलता का रास्ता उसी से बन रहा है, कि आज जितना भी हम कर पाए हैं, वो आप सबके अनुभव उसमें काफी मदद कर रहे हैं, मुझे विश्वास हैं, कि आपके इस अनुभव की ताकात से, देश ये लड़ाई पूरी तरह से जीतेगा, और एक नई शुरुवात होगी, कि आपके और कोई सुजाव हो, कोई सलाव हो, तो हमेशा की तरह मैं हर समय आपके लिए उपलब्द हूँ, आप जुरू बताइए, और मैं आपको विश्वात दिलाता हूँ, साब्या सरकार के सभी अधिकारी भी आज मुझूद थे, जिन जिन बातों का आपने जिक्र किया है, जिसके चिंता कनिगले कहा है, टीम पूरी तरह तुरंत ही उसको आगे बढ़ाएगी, लेकिन हम जानते हैं कि यह जो कालखन होता है, सावन, भादो और दिवाली तक का, तो कुछ बिमारी का, और बिमारियों का भी माहौल बन जा जाता है, उसको भी हमें समालना है, लेकिन मुझे विश्वास है कि हम जो एक प्रतिशत से नीचे मृत्यूदर लाने का लक्ष, रीकवरी रेट तेजी से बढ़ाने का लक्ष, 72 घंटे में सारे कॉंटेक परसंट को तक पहुंच करके उनकी व्यवस्ता करना, इन मंत्रों क को लेकर कि अगर हम थोड़ा फोकस एक्टिविटी करेंगे, तो हमारे जो दस राज्य जहां पर 80% केसिस हैं, हमारे दस राज्य जहां 82% मृत्यू हैं, हम दस राज्य इस पूरी स्थिति को पलड़ सकते हैं, हम दस राज्य मिल करके हम भारत को विजयी बना सकते हैं, और पिर एक बार आपने बहुत समय निकाला, समय की कमी के बावजूद भी बहुत ही अच्छे डंग से आपने अपने सारी बात दे रखी हैं, मैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं